आज इस वीडियो में हम पंचतंत्र की एक दिलचस्प कहानी सुनेंगे। गैफी, मैं आज तुम्हें चींटी और कबूतर की एक कहानी सुनाऊंगी। कहानी खत्म होने पर हम एक खेल भी खेलेंगे, ठीक है? हाँ माँ, बहुत मजा आएगा। तुम अपने कमरे में चलो, मैं कहानी वाली किताब लेकर आती हूँ। एक समय की बात है, गर्मियों के दिन में एक चींटी बहुत प्यासी थी। वो अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी की तलाश कर रही थी। कुछ देर आसपास तलाश करने के बाद वह एक नदी के पास पहुंची और पानी पीने लगी। उसका पैर फिसल गया। वह नदी में गिर गई और डूबने लगी। उसी नदी के किनारे एक पेड़ पर एक कबूतर बैठा था। वह ये सब देख रहा था। उसने चींटी को बचाने की तरकीब सोची। कबूतर ने तेजी से पेड़ से एक पत्ता तोड़कर नदी में चींटी के पास फेंक दिया। चींटी उस पत्ते पर चढ़ गई। पत्ता तैरता हुआ नदी किनारे सूखे पर आ गया। चींटी ने पेड़ की तरफ देखा और कबूतर को उसकी जान बचाने के लिए धन्यवाद कहा। कुछ दिनों बाद एक शिकारी ने उसी कबूतर के घोंसले के नजदीक अपना जाल बिछाया। दाना डालकर शिकारी कबूतर का इंतजार करने लगा। वह इस उम्मीद में था कि वह कबूतर को पकड़ लेगा। कबूतर ने जमीन पर दाना देखा और उसे खाने के लिए नीचे आया। चींटी ने सब देख लिया और कबूतर को बचाने के लिए तेजी से भागकर शिकारी के पैर में जोर से काट लिया। चींटी के काटने पर शिकारी जोर से चिल्लाया। आवाज सुनकर कबूतर जान गया कि शिकारी ने ये जाल उसको मारने के लिए बिछाया है। वह तेजी से दूसरी दिशा की ओर बढ़ गया। शिकारी का निशाना चूक गया। कबूतर ने चींटी का धन्यवाद किया। माँ, ये कहानी तो बहुत अच्छी थी। अच्छा, तो गैफी, तुम्हें कहानी में क्या अच्छा लगा? माँ, मुझे तो पूरी कहानी बहुत अच्छी लगी। ठीक है, चलो खेल शुरू करते हैं। गैफी, बताओ इस कहानी में कितने किरदार थे? गैफी सोचने लगी। बच्चों, क्या आप गैफी की मदद करेंगे? बिल्कुल ठीक, इस कहानी में तीन किरदार हैं, कबूतर, चींटी और शिकारी। अब गैफी ये बताओ कि कहानी में कबूतर का किरदार कैसा था? वह एक समझदार और सबकी मदद करने वाला था। वाह गैफी, तुमने बिल्कुल ठीक उत्तर दिया। बच्चों, अब आपकी बारी है इस प्रश्न का उत्तर देने की। प्रश्न है, इस कहानी में शिकारी का किरदार कैसा था? सही उत्तर पता करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ साझा करें।